Hey guys, welcome back to my channel, this is PrayerPlayer, तुम सबका है स्वागत। तो गाइस आज का जो टॉपिक है वो है PS5 India restock. Yup, काफ़ी कूल और काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने आई हैं। सो ये वीडियो ज़रूर एंड तक देखना ताकि तुम्हें पता चल जाए क्या है एंड क्या होने वाला है इस वीडियो में। सो गाइस आगे बढ़ने से पहले कल रात नौ बजे हम जा रहे हैं लाइव, हम खेलेंगे Assassin's Creed Valhalla on PS5। तो मेरे साथ ज़रूर जुड़ना, रिमाइंडर लगा लो, अलार्म लगा लो, जो करना है करो, बस कल आ जाना, खेलेंगे हम Assassin's Creed Valhalla on PS5। तो guys thank you for all your love and support, it really means a lot guys. हमारे फिफ्टीन हंड्रेड ऑलरेडी हो चुके हैं, अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है सिक्सटीन हंड्रेड। बस कर दो, ये लोग आप ही लोग कर सकते हो, आपके सपोर्ट के बिना ये नहीं हो सकता है, क्योंकि आगे और भी giveaways आएंगे। हमारा जो मोटो है let's get back to the community, उसी के तहत मैं ये करता हूँ। तो गाइस अपना सपोर्ट दिखाओ, कर दो। और गाइस लिंक है डिस्क्रिप्शन में, PrayerPlayer Discord सर्वर, जाओ चेक करो, मेंबर बनो और डिस्कशन से पार्ट लो अभी के अभी। तो गाइस आज का जो टॉपिक है वो है ये, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, PS4 back in stock. जैसा मैंने बोला था, मैंने अपने लास्ट वीडियो में कवर किया था कि ट्वेंटी फोर्थ मार्च को इसके रीस्टॉक आएंगे। मैंने एक रिटेलर से बात करी थी, मैं तुम सबको ऐसे ही कोई न्यूज़ नहीं देता हूँ, मैं जाता हूँ खुद बात करता हूँ, मैं खुद स्टडी करता हूँ। तो उन भाई साहब ने मुझे ट्वेंटी फोर्थ मार्च की डेट बोली थी, बट आज उन्नीस मार्च है और आज ये बैक इन स्टॉक आ चुका है। इसके प्री ऑर्डर चालू हो गए हैं कुछ साइट्स पे। अभी मैंने चेक किया है गेम्स द शॉप पे इसके प्री ऑर्डर चल रहे हैं। तो मुझे उन रिटेलर ने बोला था ट्वेंटी फोर्थ मार्च, बट ये कुछ दिन पहले ही आ गया। बट इसमें एक चीज़ है, इसमें लिखा है रिलीजिंग ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च। तो गाइज़ ये एक हिंट है कि पी एस फाइव के रीस्टॉक ऑन द वे हैं। बहुत अब मेरी उम्मीद ज़्यादा बढ़ गई है, चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं कि पी एस फाइव के रीस्टॉक अब आने ही वाले हैं। शायद कुछ दिनों में, सात आठ दिनों में शायद सोनी अनाउंस कर दे पी एस फाइव के भी प्री ऑर्डर चालू हो जाएं। क्योंकि ये अगर पी एस फोर आ रहा है, क्योंकि पी एस फोर और पी एस फाइव दोनों सेम जगह से ही आते हैं, दोनों मेड इन चाइना है, दोनों एक ही फैक्ट्री में बनते हैं। बट मुझे नहीं पता, मुझे ये चीज़ समझ नहीं आ रही कि सोनी अभी भी क्यों पी एस फोर को बना रहा है, क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा कम है। और मैं एक और चीज़ बात करूंगा, मैंने जैसे एक और वीडियो में कवर किया था, मैंने बोला था कि सोनी पी एस फोर के प्राइजेस बढ़ चुके हैं, जो कि तुम लोग देख रहे हो, प्राइस हो गए हैं थर्टी थाउजेंड, पहले थे ट्वेंटी एट, मैंने खुद ट्वेंटी एट का लिया था mega bundle one T B same, तो अब हो गए हैं प्राइस थर्टी थाउजेंड। तो अब सोनी की जो लाइनअप है वो है ये, P S four slim is for thirty thousand and P S five digital forty and P S five disc is for fifty. तो थर्टी फोर्टी फिफ्टी। I guess इन्होंने शायद सोनी ने पी एस फोर प्रो को डिसकंटिन्यू कर दिया है पी एस फाइव के लॉन्च के बाद। मुझे नहीं लगता ये पी एस फोर प्रो को वापस लेके आएंगे, क्योंकि पी एस फोर प्रो की कॉस्ट होगी अप्रॉक्स थर्टी सिक्स थाउजेंड, क्योंकि पहले वो थर्टी फोर टू थर्टी फाइव का मिल रहा था। अब पी एस फोर के प्राइस दो हज़ार बढ़ चुके हैं, तो शायद मेरे हिसाब से उसकी अब उसकी प्राइस होगी थर्टी सिक्स। तो मुझे नहीं लगता हो कि उसको कोई लेगा, क्योंकि कोई बंदा चार हज़ार लगा के पी एस फाइव डिजिटल लेगा। सो पी एस फोर प्रो को मेरे हिसाब से इन्होंने डिसकंटिन्यू कर दिया, तो इनकी लाइनअप है P S four, P S five digital and P S five disc thirty forty fifty. तो बट मेरा क्वेश्चन अभी भी सेम है कि ये पी एस फोर को क्यों बना रहे हैं, क्योंकि डिमांड इसकी बहुत कम है, हर कोई पी एस फाइव लेना चाहता है।
But let's see, I guess P S four की अभी लाइफ है एक दो साल, so they are making. So guys ये एक है हिंट, क्योंकि पी एस फोर यहाँ पे लिखा है रिलीजिंग ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च, तो इस न्यूज़ से काफ़ी ज़्यादा हद तक क्लियर हो जाता है कि पी एस फाइव अब आने ही वाला है। जैसा एक न्यूज़ आई थी मार्च एंड और अप्रैल फर्स्ट वीक, जो बहुत सारे रिटेलर बोल रहे हैं, तो शायद ये न्यूज़ काफ़ी हद तक अब सच होने वाली है। जो मेरी गट फीलिंग थी वो अब और ज़्यादा स्ट्रांग हो गई है, स्ट्रांग हो गई है कि अब शायद सात आठ दिनों में पी एस फाइव के भी प्री ऑर्डर अनाउंस हो जाएं और उसके भी बुकिंग ऑनलाइन चालू हो जाए। कई ऑफलाइन स्टोर्स में इसकी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लोग लोगों ने बुकिंग ले ली है। मुझे नहीं पता कितने स्टॉक आएंगे। और लॉकडाउन फिर से बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है महाराष्ट्र में। कल या परसों शायद आज एक दिन में पच्चीस हज़ार केस आ रहे हैं। ये शायद केसेस बहुत ज़्यादा हैं। जब हमारा मार्च अप्रैल का लॉकडाउन था तब शायद इतने ज़्यादा केसेस नहीं आते थे, मई जून, बट अब बहुत ज़्यादा केसेस स्पाइक कर रहे हैं। तो लेट्स सी क्या होता है गाइस। बट अगर पी एस फोर के प्री ऑर्डर इन्होंने स्टार्ट कर दिए हैं, इट मीन्स इनके पास पी एस फोर के तो स्टॉक आ चुके हैं, इनके पास कहीं पे गोडाउन या वेयर हाउस में रखा होगा, ये I am pretty damn sure. But ये एक हिंट है कि पी एस फाइव के भी restock, something big is coming, P S five is coming guys. So ये गुड न्यूज़ है एक तरह से तुम सबके लिए जो लोग पी एस फाइव का वेट कर रहे हैं कि पी एस फाइव अब बिल्कुल आने ही वाला है, उसका सेकेंड रीस्टॉक, जो कि हम काफ़ी लेट हो गए इंडिया में। आई गेस पूरे वर्ल्ड में काफ़ी फ्रीक्वेंटली ये लोग रीस्टॉक्स लेके आए, बट इंडिया में काफ़ी हम डिले हो गए। सो लेट्स सी गाइस, ये गुड न्यूज़ है, ये गुड हिंट है कि P S five is coming, which is good, क्योंकि ये रिलीज़ हो रहा है P S four on thirty first March, और शायद देखने को मिल जाए सात आठ दिनों में कि उस पी एस फाइव के भी प्री ऑर्डर स्टार्ट हो जाएँ। तो गाइस मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अगले अपडेट में। जो भी कुछ होगा मैं शेयर करूंगा, और कल मेरे साथ तुम लोग ज़रूर जुड़ना यार, कल की लाइव मत भूलना, रात नौ बजे असासन क्रीड वल्हाला खेलेंगे सबके साथ। गाइस लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, बताओ तुम्हें कैसा लगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में guys, I will see you in the next one, bye bye.